तो दोस्तों elvish yadav को लेकर यहाँ पर एक बहुत ही बुरी खबर आ रही कि जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि elvish yadav के ऊपर से एनडीपीएस का जो धारा था वो हटा दिया गया था और ऐसी खबरें निकल कर आ रही थी कि इस धारा की वजह से ही elvish yadav को बेल नहीं मिल पा रही थी। पर अब ऐसा बताया जा रहा था कि एनडीपीएस की धारा के हटने के बाद से elvish yadav को बेल मिलने की संभावना जो है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गई थी। पर लेटेस्ट अपडेट ये आ रही दोस्तों कि यहाँ पर एनडीपीएस की धारा जो है वो elvish yadav के ऊपर से नहीं हटी है। एनडीपीएस का जो एक्ट था वो अभी भी elvish yadav के ऊपर लगा हुआ ही है। यहाँ पर बस चेंजेस इतना सा आया है कि एनडीपीएस का जो सेक्शन आठ बीस था उसे हटाकर अब आठ बाईस कर दिया गया। और यहाँ पर पुलिस ने इसी चीज के लिए बोला था कि यहाँ पर गलती से हमने वो वाला धारा लगा दिया था, यानी कि एनडीपीएस का जो आठ बीस वाला सेक्शन था जो कि किसी के ऊपर तब लगाया जाता है जब वो कैनबिस प्लांट के रिलेटेड किसी भी कानून का उल्लंघन करता है। पर यहाँ पर elvish yadav का जो केस था वो स्नेक वेनम से रिलेटेड था, इसलिए यहाँ पर एनडीपीएस का जो धारा आठ बीस है उसे हटा दिया गया है क्योंकि वो कैनबिस प्लांट से रिलेटेड था। और यहाँ पर elvish yadav के ऊपर लगा दिया गया है एनडीपीएस की धारा आठ बाईस जो कि लगाया जाता है साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस से रिलेटेड किसी भी कानून के उल्लंघन करने पर। और यही एनडीपीएस की धारा का सेक्शन आठ बाईस जो है वो elvish yadav के ऊपर लगाया गया है। और जो पिछला वाला धारा था उसमें भी elvish yadav को बेल नहीं मिलने वाली थी और ये जो नया धारा लगाया गया है इसमें भी कोई भी बेल नहीं मिलने वाली, यानी कि जो नया धारा लगाया गया ये भी नॉन बेलेबल है, यानी कि elvish yadav को बेल मिलने की संभावना बिल्कुल ही खत्म है। तो elvish yadav से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट यही थी दोस्तों। फिलहाल आपका क्या कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर, आप नीचे कमेंट में अपनी राय जरूर बताइएगा। ऐसे और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Khabri Man को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।